हेलो मेरे फूडीज़, cookified with rani में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पनीर कुलचे की recipe, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे हम बनाएंगे तवे पर ही। और ये kulcha बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनेगा। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी मैदा। मैदे के बीच में एक गड्ढा कर लेंगे और वो <laughs> मैं ऐसे ही कर रही हूँ, आप कैसे भी डाल सकते हैं इसके अंदर नमक मिर्च मसाले। तो मैंने इसमें गड्ढा कर दिया है और ये मैंने लिया है आधी छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा और अब डालेंगे आधी चम्मच चीनी। इससे ज़्यादा नहीं डालनी है, थोड़ी सी ही चीनी डालनी है। तो ये kulcha है ना, मीठा मीठा लगेगा, इसलिए आपको चीनी इसमें बहुत ही कम डालनी है। आप डालेंगे इसके अंदर आधी छोटी चम्मच देसी घी। आप देसी घी की जगह बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप डालेंगे इसके अंदर दही और दही डालने से पहले ही इसके अंदर गिर गया। तो ये मैंने डाला है एक चम्मच और ये दही घर का जमा हुआ लिया है और दही खट्टा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास घर का जमा हुआ दही नहीं है तो आप बाहर का दही भी ले सकते हैं। अब डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक। तो बस यही चीज़ें हमें इसके अंदर डालनी है। अब इन सभी चीज़ों को पहले हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और जो घी और दही हमने इसके अंदर डाला है उसे हाथों से इस तरह से मसल मसल के पूरे मैदे में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो सारी ही चीज़ें मैदे में अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब बारी है इसके अंदर पानी डालने की। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी लिया है और पूरा एक गिलास पानी इसके अंदर नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे, क्योंकि मैदा जो होता है ना वो थोड़े से ही पानी में अच्छे से गूंथ कर तैयार हो जाता है। मैदा तो अच्छे से गूंथ कर तैयार हो चुकी है। अब हमें बनानी है स्टफिंग। तब तक के लिए हम इस मैदा को एक प्लेट से ढककर रख देते हैं और स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कटोरा बोल सकते हैं, बर्तन कोई से भी बोल सकते हैं या फिर ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है कद्दूकस किया हुआ paneer. आप paneer को छोटे साइड से बड़ी साइड से कहीं से भी कद्दूकस कर सकते हैं। अब ये सारा ग्रेट किया हुआ paneer मैं इस बर्तन में डाल दूँगी। तो सारा paneer बर्तन में डाल दिया है। अब बारी है इसके अंदर कुछ मसाले मिक्स करने की। तो आधे चम्मच मैंने लिया है धनिया पाउडर, आधे चम्मच लेंगे लाल मिर्च पाउडर। आपको मिर्च कैसे पसंद है, कम ज़्यादा तीखी, उसी हिसाब से आप मिर्च को कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधे छोटे चम्मच डालेंगे नमक। नमक हमने मैदे का डो तैयार करते वक्त भी डाला था, तो उसी हिसाब से आप इसके अंदर नमक ऐड करें। आधे चम्मच डालेंगे चाट मसाला, आधे चम्मच डालेंगे आमचूर का पाउडर। तो मसालों में तो बस हमें यही चीज़ें डालनी है। अब डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटा हुआ प्याज, और ये मैंने एक ही प्याज लिया है जिसे बारीक काट लिया है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये paneer kulcha खाने में बहुत ही टेस्टी है, बनाने में बहुत ही आसान है। तो जब भी आपका बनाने का मन करे ना तो इजी सी इस recipe को ज़रूर ट्राई करना। तो इस paneer का तो भरता अच्छे से बन चुका है। तो अब प्लेट हटा देते हैं और एक बार डो को अच्छे से एक बार फिर से मसल के गूंथ लेते हैं।
अब तोड़ लेंगे लोई, और लोई आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी कर सकते हैं। तो मैंने दो रोटी के हिसाब से एक लोई ली है। अब इसे अच्छे से गोल कर लेंगे। अच्छे से लोई बनाने के बाद इसे हथेलियों के बीच में रखेंगे और उंगलियों से इस तरह से इसे बड़ा करते रहेंगे। अगर आप ऐसे नहीं कर पा रहे हैं तो आप बेलन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये तो अच्छे से कटोरी की तरह गोल हो चुकी है। अब बारी है इसके अंदर paneer की स्टफिंग डालने की, और paneer की स्टफिंग आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने एक चम्मच भर के paneer की स्टफिंग डाल दी है। तो जिस तरह से पोटली बनाते हैं ना, बस इसी तरह से हमें इसको भी बंद करना है और गोल कर लेना है। तो ये तो अच्छे से गोल हो चुकी है। और फिर से इसे हाथों से सिर्फ हल्का सा बड़ा करेंगे और इसके ऊपर डालेंगे काले तिल। तो मैंने यहाँ पे काले तिल ले लिए हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आप काले तिल को स्किप भी कर सकते हैं। काले तिल लगाने के बाद अब डालेंगे इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अब इसे बेलन की सहायता से इसे बेल लेंगे। तो पहली लोई तो अच्छे से बेलकर तैयार हो चुकी है। आप चाहो तो इसे तुरंत के तुरंत सेक भी सकते हो। तो मैं तो इसे पहले बेल कर रख लूँगी। इसी तरह से पहले मैं दूसरी लोई को भी अच्छे से बना लूँगी और हाथों की सहायता से थोड़ी सी बड़ी कर लूँगी। और जब वो कटोरी की तरह थोड़ी सी बड़ी हो जाए तो उसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच paneer की भर के स्टफिंग और फिर से इसे बंद कर देंगे पोटली की तरह। बस इसी तरह से आपको सारी लोई बना लेनी है और उसे बेल लेना है। अब गैस पे मैंने तवा रख दिया है और इसके ऊपर मैं डाल दूंगी थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। आप चाहो तो बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और जैसे ही तवा हल्का सा गर्म हो जाए आप उसके ऊपर रख दीजिए paneer का kulcha और इसे डालते ही चम्मच से ऊपर नीचे नहीं करना है, इसे पहले एक साइड से हल्का सिक जाने दीजिए और फिर वो अपने आप ही तवे से हट जाएगा। फिर उसे पलट देंगे और ये देखिए कितना अच्छा ब्राउन कलर आ चुका है, लेकिन ये अच्छे से नहीं सिका है, इसे अभी और सेकना बाकी है। तो आप थोड़ा सा शेफ़ की तरह हम इसे उछाल देंगे तवे से। तो कैसा लगा इसे ना, मैंने पहली बार इस तरह से उछाला है, मुझे लगा कि गिर ना जाए। तो थोड़ा सा ना हम ऑयल इसके ऊपर भी लगा देंगे। आप चाहो तो इसे हल्के हल्के हाथों से दबाकर भी सेक सकते हैं और अगर आप इसे नहीं भी सेकेंगे ना तो भी ये अपने आप सिकता रहेगा। तो अब इसे पलट देते हैं और दूसरी साइड से इसी तरह से अलट पलट के सेकते रहेंगे। तो ये kulcha अच्छे से सिक कर तैयार हो चुका है और उसमें कलर भी कितना अच्छा आया है ब्राउन। तो तवे से उतार के इसे प्लेट में रख देते हैं। इसी तरह से हम तवे पे दूसरा kulcha डाल देंगे। और अगर आपको लग रहा है कि ये बहुत मोटा है, अगर बेलन से करोगे तो ये फट ना जाए, तो जब आप इसे तवे पे डालोगे ना तो हाथों से ही इस तरह से इसे लंबा करते रहिए, करते रहिए। और तवे पर ही आपको इसे जितना पतला करना है उतना पतला आप कर सकते हैं। और शेफ की तरह हम इसे दोबारा से पलट देंगे और इसे पलट दिया है क्योंकि नीचे का जो बेस है वो अच्छे से सिक चुका है। और इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे।
और जब मैंने ये kulcha दूसरी बार में डाला था तो मैंने तवे पे ऑयल नहीं लगाया था, क्योंकि जो तवा था वो वो चिकना हो चुका था और तवे के ऊपर भी ऑयल था, इसलिए ना आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं है। कम ऑयल में भी ये kulcha बहुत ही अच्छे से सिकेगा। तो पलटने के बाद इसके ऊपर भी हम ऑयल डालेंगे और इसे अच्छे से लगा देंगे और लो मीडियम फ्लेम पर इस कुलचे को सिकने देंगे। और हाँ, एक बात तो बताना ही भूल गए कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो जल्दी से कर लीजिए, ताकि आपको ऐसे ही अमेजिंग सी और अच्छी अच्छी सी टेस्टी सी recipe देखने को मिले। तो ये kulcha भी अच्छे से सिक चुका है, तो इसे भी प्लेट से निकाल लेते हैं और गैस को बंद कर देते हैं। तो paneer kulcha बनकर तैयार हो चुका है। अब आप इसे चटनी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आपको ऐसे भी खाना है ना तो ये आप ऐसे भी खा सकते हैं। और ये देखिए अंदर की स्टफिंग भी कितनी अच्छी लग रही है ना खाने में, सोचिए कितना टेस्टी होगा। तो देर किस बात की है। तो अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। अब मैं आपको मिलूंगी एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, मुझे ऐसे ही प्यार करते रहिए। टेक केयर, बाय बाय। और ज़्यादा से ज़्यादा ना आप मेरी recipe को शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ।